सब्सक्राइब कीजिए ब्रिश एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ग्यान बर्धक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके नमश्कार मित्रों आज के बेडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि ब्रिश भरासी वालों का आज का दिन यानि की एक जुलाई 2020 का दिन कैसा भी इतने वाला है आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या बदलाब होगा क्या-क्या पडिवर्तन होगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके धन शंपती के बारे में मित्रों पैसों के द्रिष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए बहुत ज्यादा बेहितर और शांदार रहेगा आज के दिन अगर अपने कामकाज में या कहीं भी आप धन शंपती का निबेश करना चाहते हैं तो निबेश के द्रिष्टी कौन से आपका शमय आपका शाथ अवश्य देगा और आने वाले वक्त में भी आपको पैसों की समस्या नहीं होगी वैसे अगर आपके पाडवारिक जीबन की बात करें तो पाडवारिक जीबन के द्रिष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए शामानने से बहुत जयादा नीचे है आज के दिन हो सकता है तो आपके घर पडिवार में किसी विक्ती के वजह से घर पडिवार का माहौल खराब हो जाएगा आज के दिन आपके घर में ही कोई विक्ती आपके घर के माहौल को खराब करने का प्रयास करने वाला है वैसे अगर आपके स्वास्त की बात करें तो स्वास्त के दृष्टी कौन से भी आपका शमय ज्यादा अच्छा नहीं रहेगा आज के दिन आप तैलिये पदार्थ का सेबन करने से बचने का प्रियास करें और अगर पॉसिबल हो तो आज के दिन एक्सरसाइज अवश्य करें यह आपके स्वास्त के लिए बहुत ज्यादा आवश्यक है इसके बाद है आपका बैवाहिक जीबन मित्रों बैवाहिक जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय शामान निसे थोरा सा खराब है आज के दिन किसी पुरानी बात को लेकर आपके जीबन साथी के शाथ आपका शमबंध खराब हो जाएगा लेकिन आज के दिन अपने जीबन साथी को आप खुश करने का प्रयास करें ताकि आपके बैबाहिक जीबन में आपके दामपत्य जीबन में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं हो वैसे अगर आपके कामकाज की और देखा जाए तो कामकाज के दृष्टी कोन से आपका शमय अच्छा रहने वाला है आज के दिन अपने कामकाज को अपने कारुबार को अगर आप आगे बढ़ाना चाहते हैं तो इस काम में आप अनुभबी लोगों का शहारा लें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आज के दिन आपका कामकाज आपका काड़े छित्र बहुत जयादा बहुतर और शांदार हो जाएगा इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध मित्रों आज के दिन किसी तीसरे ब्यक्ती की बातों को सुन कर अपने प्रेमी के बारे में आप कोई भी राय बिलकुल भी न दे अन्येथा हो सकता है किसी और ब्यक्ती के वजह से आज के दिन आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के आपका नोक जोक हो जाएगा और आपका प्रेम शंबंद खराब हो जाएगा आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है भुरा और शलेटी आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है साथ यनी की सैबन इसके बाद बात करते हैं कि किस उपाई को आज माने के बाद तहीं ज्यादा शामानी है आज के दिन आप अशनान ध्यान करने के बाद भगबान गनेश की पूजा करें पूरे मन से पूरे आस्था से पूरे एकाग्रता के शाथ अगर आप इस उपाई को आज मा लेते हैं तो आज के दिन कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगी तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जगह सेयर कर दें धन्यवाद जैसी आराम हर हर महादेब